नमस्कार मित्रों, स्वागत है फिर से आप सभी का। आज के इस वीडियो में भी हम लोग 20 MCQ देखेंगे जो आपके प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस होंगे। इसी तरह के आपके BPSC, TGT, PGT में प्रश्न आते हैं, ठीक है। इससे पहले वाले जो आपके अभ्यास प्रश्न का सीरीज है उसको आप लोग देख लीजिए। लेक्चर का भी सीरीज चल रहा है, सारे लेक्चर को भी देखिए। तो लेक्चर के साथ साथ MCQ भी चल रहा है ताकि दोनों का प्रिपरेशन आप सभी का हो सके, ठीक है। तो चलिए 20 प्रश्न है, फटाफट इस 20 प्रश्न को हल करेंगे इस वीडियो में, ठीक है। चलिए पहला जो क्वेश्चन है आपके सामने है, संगीत रत्नाकर के टीकाकार कौन है, ठीक है। सी भोपाल, शंकु, कलीनाथ, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे संगीत रत्नाकर पे कई लोगों ने टीका लिखा है, लेकिन मुख्य रूप से इसमें जो है सी भोपाल और कलीनाथ की चर्चा आती है, ठीक है। सी भोपाल ने क्या लिखा था? आ, संगीत सुधाकर, ठीक है। देखिए यहाँ पे संगीत सुधाकर, इसको याद रखिएगा, मैं ट्रिक बता रहा हूँ। और कलीनाथ ने कलानिधि, ठीक है, कलानिधि इन्होंने लिखा, ठीक है। क से कलीनाथ, क से कलानिधि, स से शिव भोपाल, स से संगीत सुधाकर, ठीक है। इन्होंने दो टीकाएं संगीत रत्नाकर पे दोनों लोगों ने लिखा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन होगा वो डी हो जाएगा सही, उपयुक्त में से एक से अधिक। अगला जो क्वेश्चन है, किस राग में कोमल निषाद का अल्प प्रयोग होता है, ठीक है। देश, केदार, भीम पलासी, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो किस राग में कोमल निषाद का अल्प प्रयोग होता है? तो कोमल निषाद का अल्प प्रयोग से राग जो है केदार की सुंदरता बढ़ती है, तो इसमें बी ऑप्शन सही हो जाएगी। किराना घराने के प्रसिद्ध गायक कौन है? बड़े गुलाम अली खां, अब्दुल करीम खां, मोदू खां, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। किराने घराने के प्रसिद्ध गायक कौन है? तो वो है क से किराना, क से करीम। कई बार मैं बताया हूँ, तो इसको याद रखिएगा, बिल्कुल ही ये भूलने वाली चीज़ नहीं है और आप लोग याद भी कर लिए होंगे, नहीं किए हैं तो कर लीजिए। किराना घराना करीम खां, ठीक है, अब्दुल करीम खां किराने घराने से संबंधित है। तो इस तरह से आप लोग याद कर सकते हैं। चलिए चार नंबर क्वेश्चन है, आर्य संगीत विद्यालय पुणे की स्थापना किसने की? भातखंडे ने, अब्दुल करीम खान ने, विष्णु दिगंबर पलुस्कर, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आर्य संगीत विद्यालय की जो स्थापना है अब्दुल करीम खान ने किया था, ठीक है, ऐसा माना जाता है, लगभग हमें लग रहा है उन्नीस सौ तेरह के आसपास में।
आगरा घराने के प्रसिद्ध गायक का नाम क्या है? अलादिया खा, फयाज खा, हाफिज अली खा, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आगरा घराने के जो प्रसिद्ध गायक है वो है फयाज खा, ठीक है, फयाज खा है, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे। यहाँ पे दिया है रेमा पा नी धा पा मगरे स्वर समूह किस राग का सूचक है? देश, शुद्ध सारंग, श्याम कल्याण, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जो रेमा पा नी धा पा का जो स्वर संगत है वो राग देश का है, ठीक है। तो ये ऑप्शन इसमें आपका सही होगा। यहाँ देखिए भातखंडे जी की थाट पद्धति किस पर आधारित है? मुकाम, मेल, संस्थान, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो भातखंडे जी का जो थाट पद्धति है, थाट का ही पुराना नाम जो है मेल था, ठीक है। तो ये मेल पे आधारित है। आठ नंबर क्वेश्चन दिया है, नाट्य शास्त्र में सुशीर वाद्यों का वर्णन किस अध्याय में किया गया है? तीसवें, तैंतीसवें, इकतीसवें, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। और नाट्य शास्त्र में तीसवें अध्याय में जो है आपका सुशीर वाद्यों का वर्णन किया गया है। चलिए यहाँ पे देखिए, राग देश का गायन वादन समय क्या है? रात्रि का प्रथम प्रहर, रात्रि का तीसरा प्रहर, रात्रि का दूसरा प्रहर, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो राग देश का जो गायन समय होता है वो रात्रि का दूसरा प्रहर होता है। सी ऑप्शन हो जाएगा सही। ये भी कई बार पूछा है। मारी फुनगमात के रचयिता कौन है? रजा नवाब अली खा, रजा खा, दौलत राम, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो मारी फुनगमात के जो रचयिता है मोहम्मद रजा नवाब अली खां, ठीक है, ये हो जाएंगे। ग्यारह नंबर क्वेश्चन दिया है, प्रसिद्ध गायक एवं वीणा वादक बैजू किस राज्य के काल में अधिक प्रसिद्ध हुए? राजा मान सिंह तोमर, गयासुद्दीन खिलजी, महाराणा कुंभा, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जो ये बैजू थे, ये ऐसा माना जाता है कि राजा मान सिंह तोमर के समय में अधिक प्रसिद्ध हुए, ठीक है। संगीत रत्नाकर को किस अन्य नाम से जाना जाता है? ये मैंने कई बार बताया है। सप्ताध्यायी, अष्टाध्यायी, पंचम वेद, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। देखिए संगीत रत्नाकर में सात अध्याय है और इसको देखते हुए सप्ताध्यायी कहा जाता है, ठीक है ना। तो आपका जो है बारह का ए सही हो जाएगा। धमार गायन शैली में किसका वर्णन होता है? होली का, बसंत का, वर्षा ऋतु का, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। धमार गायन शैली में किसका वर्णन होता है भाई? तो इसमें होली का वर्णन किया जाता है, ठीक है। चलिए, परमेल प्रवेशक राग किसे कहते हैं? एक जात से दूसरे जात में प्रवेश करने वाला, एक प्रहर से दूसरे प्रहर में प्रवेश करने वाला, एक थाट से दूसरे थाट में प्रवेश करने वाला, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो परमेल प्रवेशक राग जो है उसको कहते हैं जो एक थाट से दूसरे थाट में जाता है, ठीक है। जैसे राग जयजवंती है।
ठीक है, खमाज काफ़ी दोनों में। अब्दुल करीम खां किस घराने के गायन गायक थे? ठीक है, गायक थे। किराना, आगरा, रामपुर उपयुक्त में से एक से अधिक उपयुक्त में से कोई नहीं। तो पीछे ये बता चुका हूँ, करीम खां किराना घराने से संबंधित है, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन दिया है, अर्धदर्शक स्वर किसे कहते हैं? ये भी इम्पोर्टेंट है, कई बार बताया हूँ और बताता हूँ, इसको कभी मत भूलिएगा। गंधार, मध्यम, पंचम उपयुक्त में से एक से अधिक उपयुक्त में से कोई नहीं। तो अर्धदर्शक स्वर जो है वो हो जाएगा मध्यम, ठीक है, क्योंकि इसी से समय का विभाजन होता है। वादी संवादी, ये बीच में बीच का स्वर है, सात स्वरों में ये बीच वाला स्वर है, इसलिए अर्धदर्शक कहते हैं। उस्ताद फयाज खां का जन्म किस वर्ष में हुआ था? अठारह सौ अड़सठ, अठारह सौ छियासी, अठारह सौ छिहत्तर उपयुक्त में से एक से अधिक उपयुक्त में से कोई नहीं। उस्ताद फयाज खां जी का जन्म जो है बी ऑप्शन सही होगा, सन अठारह सौ छियासी में हुआ था, ठीक है। संगीत प्रवेश नामक पुस्तक किसने लिखी? कृष्णराव शंकर पंडित, ओंकारनाथ ठाकुर, कुमार गंधर्व उपयुक्त में से एक से अधिक उपयुक्त में से कोई नहीं। तो संगीत प्रवेश नामक पुस्तक का जो लेखक है वो कृष्णराव शंकर पंडित को माना जाता है। यहाँ पे दिया है भारतीय संगीत वाद्य पुस्तक के लेखक कौन है? भातखंडे जी, प्रेमलता शर्मा, हरिश्चंद्र श्रीवास्तव, उपयुक्त में से एक से अधिक उपयुक्त में से कोई नहीं। तो भारतीय संगीत वाद्य जो है ये लालमणि मिश्र का है, इसलिए ये उपयुक्त में से कोई नहीं हो जाएगा। राग वर्गीकरण में संकीर्ण राग किसे कहते हैं? जिसमें स्वरों की संख्या कम हो, जिसमें स्वरों की संख्या अधिक हो, जिसमें कई रागों की छाया दिखाई दे, उपयुक्त में से एक से अधिक उपयुक्त में से कोई नहीं। संकीर्ण राग का मतलब होता है कई रागों का मिश्रण, तो यहाँ पे दिया है जिसमें कई रागों का छाया दिखाई दे उसको हम लोग संकीर्ण राग कहते हैं, ठीक है। तो चलिए इस तरह से आपके बीस MCQ रहे, ठीक है। आ, आप सभी को बता दूं कि जितने भी MCQ का सीरीज है, थियरी का जो है प्लेलिस्ट भी बना हुआ है, थियरी है, लेक्चर है, BPSC वन के लिए, टू के लिए, थ्री के लिए, सभी MCQ theory का वीडियो आप सभी लोग अच्छे से देख लीजिए, नोट्स बना लीजिए, एक दो किताब भी ले लीजिए और अपनी पढ़ाई स्लो बट रेगुलर, परीक्षा कब होगी कैसे होगी इस पे मत जाइए आप लोग, थोड़ा बहुत दो घंटा डेली अभ्यास करते रहिए ताकि जो चीज़ें आप एग्ज़ाम के समय करते हैं फटाफट जल्दी में ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है वो ना करना पड़े। एक नज़र आप पहले से देखे रहेंगे या फिर जिनकी तैयारी अच्छी है कुछ चीज़ें बाकी है तो उसको भी देखते रहिए, ठीक है। जो कुछ भी छूटा हुआ है अंदर तक आप लोग उसको समझिए, देखिए, कुछ भी बाकी ना रहे। एग्ज़ाम आता है सभी लोगों को लगता है काश कुछ दिन और रहते तो मैं अच्छे से पढ़ाई कर लिया होता है, ठीक है। तो अभी समय है, धीरे धीरे रेगुलर आप लोग साथ बने रहिए, सारा वीडियो देखते रहिए, कमेंट्स लाइक करते रहिए। जो लोग नए हैं चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पीडीएफ आपको musicgangway टेलीग्राम पे मिलता है, ठीक है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।